दसहारा तेवार के सूप वसर पर मजगावां गाउं के बजार परिशर में भासकर युवा कलब के ओर से एकम तिथी से शुरू हुए प्रवचन में वारा नसी से पधारे जितेंदर मनी तिलपाटी के द्वारा बुधवार को राम नाम की महिमा पर सरधालों को विस्तार से बताया परवचन में बताया कि मनुस्य को हमेशा भगवान के भक्तों का आदर करना चाहिए भगवान के भक्तों से संपर्व करने से आपके अंदर के दुर्गुन धीरे-धीरे सोता ही समाप्त हो जाएगा मनुस्य को अपने जीवन में मंदीर में जाकर सिर्थ भगवान का दर्शन करने से जीवन धनिय नहीं होता है जीवन तो धनिय तब होगा जब भगवान के भक्तों का आदर करें सम्मान करें तभी आपका जीवन सार्थक होगा साथ ही कहा कि विविशन भी भक्त थे प्रांतु रावन के द्वारा उनको तिरसकार किया गया था जिसका परिणाम हुआ कि लंका नगरी का सर्व नास हुआ दूसरा भक्त विदूर्शी थे जिनको कड़ूं के द्वारा आदर नहीं किया जाने से उनका भी नास हुआ इसलिए सास्त्रों में वनन है कि भगवान का कथा सुनने वा सुनाने मात्र से आपका मानो जीवन धन्य धान्य हो जाएगा सुरोता गन्मी, अरुन मिस्रा, सत्राजित्र मिस्रा, सुनिल चौबे, बुधि नरायन सिंग, भारतेंदु चौबे, मितुंजय चौबे, सर्वन पास्वान, अमनास चौबे, वीपिन चौबे, सहित सधालु मौजूद थे पूरा संसार परिवार है, पूरा विश्ष परिवार है, इस परिवार को लेकर के चलने का कारकिया